तो आज मैंने सॉरी मैंने और मेरी महिला मित्र ने स्टार्ट किया हमारा खुद का Cloud kitchen. और इस Cloud kitchen की सबसे हसीन बात यह है कि इसे हमने सिर्फ आठ हजार रुपए से स्टार्ट कर दिया और मंथ के एंड तक हमारा टारगेट इससे एक से डेढ़ लाख रुपए कमाने का है। लेकिन उससे पहले ये जान लो कि Cloud kitchen होता क्या है। कुछ भी नहीं होता है। Cloud kitchen बेसिकली एक रेस्टोरेंट ही होता है जिसे तुम कहीं से भी ऑपरेट कर सकते हो। सिंपली तुम्हें अपने इस किचन को स्विगी जोमेटो पे लिस्ट करना होगा। कस्टमर्स आएंगे, तुम्हारे किचन को देखेंगे, उन्हें अगर कोई भी फूड आइटम तुम्हारे किचन से ऑर्डर करना होगा वहां से वो ऑर्डर करेंगे, खाएंगे और तुम्हारे जेब में आ जाएगा पैसा। सिंपल। तो ये वीडियो हमारी एक साल में एक हजार से एक करोड़ रुपए कमाने का पार्ट थ्री है। मैंने सबसे पहले एक हजार रुपए से रियल एस्टेट Business किया और उसके बाद पानीपुरी Business ट्राई किया, जिससे मैंने करीब एक महीने में सत्तर अस्सी हजार रुपए कमा लिए थे। लेकिन उस पानीपुरी वाली वीडियो में तुम लोगों ने इतनी सारी कमेंट करी कि मुझे वो पानीपुरी का Business स्टॉप नहीं करना चाहिए था, क्योंकि उससे मेरी एटलीस्ट पैसिव इनकम तो बनी ही रहती। तो थोड़ा सा सोच विचार करके मैंने एक निष्कर्ष निकाला कि अब से मैं कोई भी Business ट्राई करूंगा तो उसे लॉन्ग टर्म के लिए करूंगा, ना कि शॉर्ट टर्म के लिए। जैसे कि मेरा ये Cloud kitchen जिसमें टारगेट मेरा एक मंथ में एक लाख रुपए कमाना तो है ही, पर विद इन वन ईयर मुझे इस Cloud kitchen को इंदौर का टॉप टेन Cloud kitchen पर लेकर ही जाना है एनी how. लेकिन Cloud kitchen को स्टार्ट करने का आइडिया आना, उसे इतने कम इन्वेस्टमेंट में स्टार्ट करना और मंथली लाखों रुपए कमाना, इसकी स्टार्टिंग आज से नहीं हुई थी। इसकी स्टार्टिंग हुई थी डेढ़ महीने पहले से, जब मैंने नया नया पानीपुरी का Business स्टार्ट करके बंद किया था। तब मेरे पास करने को कुछ तो था नहीं। तब मेरे दिमाग में आया कि अब मुझे कोई एक ऐसा Business करना चाहिए जो कि लॉन्ग टर्म में मैं कर सकूं, मतलब मैं उस Business में काम करूं ना करूं मेरे जेब में पैसा आता रहे। खूब सोच विचार किया, तब मेरे दिमाग में आया एक Cloud kitchen business करने का आइडिया। लेकिन इस Business को स्टार्ट करना उतना आसान था नहीं जितने आसानी से मैं तुम लोगों को बता रहा हूँ। इसमें कुछ कुछ प्रॉब्लम्स थी। पहली प्रॉब्लम है प्लेस की कि मैं इस Cloud kitchen को ऑपरेट कहाँ से करूंगा। दूसरी प्रॉब्लम है कस्टमर की कि इनिशियल डेज में इस Business में कस्टमर्स आएंगे कहाँ से। और तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है कि ये फूड Business है और मुझे आलू के पराठे के अलावा कुछ भी बनाते नहीं आता। तो इन तीनों क्वेश्चंस के आंसर निकालने के लिए मैंने अपना पूरा एक दिन इन्वेस्ट कर दिया, जहां इन क्वेश्चंस का फाइनल आंसर निकला कि इस Cloud kitchen को ऑपरेट करने के लिए मैं कोई जगह रेंट पर नहीं लूंगा, मैं इसे घर से स्टार्ट करूंगा, क्योंकि इनिशियल डेज में रेंटल प्रॉपर्टी लेना मेरे लिए एक घाटे का सौदा होता। दूसरी प्रॉब्लम थी कि कस्टमर आएंगे कहां से। ये भी उतना बड़ा इशू नहीं है मेरे लिए, क्योंकि उतना कॉन्फिडेंस तो मुझे है अपने आप पे कि कस्टमर को तो मैं ले आऊंगा। प्रॉब्लम है तो बस अभी एक कि खाना बनाऊंगा मैं कैसे, क्योंकि खाना बनाते में से बनता नहीं है और मैं किसी शेफ को हायर करके उसको सैलरी दूं तो वो मैं अभी अफोर्ड कर नहीं सकता। मैंने अभी एक बात जस्ट नोटिस करी कि मैं मेरे किचन में सिर्फ मेरा खाना बनाता हूँ, उसके बावजूद मेरे किचन की हालत कुछ ऐसी रहती है। I just imagine कि मैं अपने किचन से Cloud kitchen ओपन करता हूँ तो मैं मेरे किचन में क्या ही भसड़ मचा दूंगा।
किचन की हालत मेरे से नहीं संभलती है, खाना बनाते मेरे से नहीं आता है और फूड Business लाइन में घुस रहा हूँ। कभी भी मैं ऐसी दुविधाओं में फंस जाता हूँ ना, तो मेरे को संदीप माहेश्वरी सर की एक बात याद आती है कि एक एंटरप्रेन्योर ना जुगाड़ू होता है। अगर अब मुझे इस Cloud kitchen को आगे लेकर जाना है ना, तो मुझे मेरे साथ में किसी ना किसी इंसान को तो रखना ही होगा जिसके पास में खुद का एक फ्लैट और खाना बनाते आता हो, क्योंकि रेंट पर प्रॉपर्टी और शेफ की सैलरी ये दोनों मैं अफोर्ड अलग से नहीं कर सकता। पर क्वेश्चन अब ये आता है कि कोई भी इंसान मेरे साथ में विदाउट सैलरी काम क्यों ही करेगा। इसके लिए मैं उसे अपने Business के शेयर्स दे सकता हूँ, पर वो जो भी इंसान रहेगा बहुत भरोसेमंद होना चाहिए। और मेरा नोन कौन है? टैटू आर्टिस्ट और महिला मित्र। अब टैटू आर्टिस्ट के साथ में काम करने में कोई दिक्कत नहीं है, उसके पास में तो खुद का फ्लैट भी है, आराम से मैं मेरा Cloud kitchen उसके फ्लैट में ओपन कर सकता हूँ। लेकिन उस इंसान से खाना बनाना तो दूर, तरीके से नहाते तक नहीं आता, तो टैटू आर्टिस्ट के साथ तो मैं काम नहीं करूंगा। फिर अब बचा कौन? तुम लोगों ने गैस कर ही लिया होगा। लेकिन महिला मित्र भी तो राजी हो मेरे साथ में काम करने के लिए। अब महिला मित्र को तो मैं इस Business में लाने के लिए राजी कर लूंगा, लेकिन उससे पहले मेरे एक दोस्त ARYAN ने मुझे भेजी एक दावत कि एविएटर गेम के लिए उसका एक SOFTWARE टेस्ट करना है। अगर मैं मेरे पैसे हार गया तो वो उसका मुझे दस गुना ज्यादा देगा। तो मैं कहा चलो ठीक है, देखते हैं खेल के। ये सिक्स राउंड के लिए भविष्यवाणी की और मैं डेढ़ हजार रुपए का दाव कर रहा हूँ, जो कि एट पॉइंट सिक्स वन का रेशियो है। और देखो ये रहे, देखो भविष्यवाणी सही थी और मैंने दस हजार नौ सौ पंचानवे रुपए जीते। अब मुझे एक और बार ट्राई करना चाहिए। मैंने एक हाई रेशो का इंतजार किया, सिक्स पॉइंट फिफ्टी। इस बार मैंने सात हजार रुपए का खतरा उठा लिया। चलो देखते हैं। और मैं फिर से जीत गया और रॉकेट सच में सिक्स पॉइंट फिफ्टी पर ही उतरा। मैंने पंद्रह सौ रुपए से शुरू करके अड़तालीस हजार आठ सौ पैंसठ रुपए कमा लिए। अगर तुम्हें भी इस SOFTWARE में खेलना है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहां पर मुझे टेक्स्ट करो का बटन पिन होगा, वहां पर क्लिक करें और ARYAN को लिखें I am from Saransh universe और फिर जवाब का इंतजार करो। तो अब उन चार प्रॉब्लम में से पहली प्रॉब्लम प्लेस तो अब मेरी सॉल्व हो चुकी है, क्योंकि Cloud kitchen अब मैं महिला मित्र के फ्लैट से ओपन करूंगा। और इसी के साथ दूसरी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गई, खाना बनाएगा कौन। अब आती है मेरी थर्ड प्रॉब्लम की खाने में अब हम बनाएंगे क्या। मेन्यू भी तो डिसाइड करना पड़ेगा ना। मेन्यू डिसाइड करने का मेरा सिंपल फंडा है कि खाना वो बनाओ जो हमसे बनाते आए, मतलब ऐसा खाना जो हम इंस्टेंट बना सके और टेस्टी भी लगे। तो सेम डे मैं मेरा मेन्यू बनाने लगा, थोड़ी सी हेल्प महिला मित्र से मिली और फाइनली हमारा मेन्यू बनकर रेडी हो गया। तो मसाले से लेकर जो कुछ भी हमारे Cloud kitchen में यूज होना था उसकी हमने एक प्रॉपर लिस्ट बनाई और उस लिस्ट को लेकर पहुंच गए डी मार्ट। डी मार्ट में करी हम लोगों ने तगड़ी वाली शॉपिंग। डी मार्ट से सामान खरीदने का मेरा मेन पर्पस था कि यहाँ पर मार्केट रेट से सामान बहुत सस्ते मिल जाते हैं और कुछ कुछ आइटम तो पचास परसेंट तक डिस्काउंट में मिल जाते हैं। तो यहाँ से शॉपिंग करके बिल कटा के और अपना झोला उठाकर हम अपने वापस घर आ गए। तो अभी तक हमने अपने इस Business में जगह डिसाइड करी जो कि महिला मित्र का फ्लैट है, खाना बनाएगा कौन वो महिला मित्र है, मेन्यू डिसाइड किया, खाना हम उस टाइप का बनाएंगे बिल्कुल सिंपल जो बहुत जल्दी बन जाए, और फूड आइटम हम सारा डीमार्ट से अभी ले आए। अब बस मुझे अपने इस Cloud kitchen को ऑनलाइन लिस्ट करना है, जिसके लिए मुझे एक फसाई का लाइसेंस बनवाना होगा। तो नेक्स्ट डे मैं एक साइबर कैफे पर फसाई का लाइसेंस बनवाने चला गया। टू बी ऑनेस्ट मुझे इसकी प्रोसेसिंग बिल्कुल भी नहीं मालूम थी। जहां भैया ने मेरे से पूछा कि तुम्हारे किचन का नाम क्या है, और मैं बिल्कुल शॉक्ड क्योंकि अभी तक मैंने अपने किचन का नाम तक डिसाइड नहीं किया था। तो मैं वापस घर आ गया। घर आकर दो घंटे में सच में यही सोच रहा था कि मैं अपने किचन का नाम क्या रखूं। नाम मुझे कुछ ऐसा रखना था जो बिल्कुल कैची टाइप हो और कुछ तो मेरा रिफ्लेक्ट करे। फिर एकदम से मेरे दिमाग में एक नाम आया, क्योंकि मेरी महिला मित्र भी अब इस Business में इन्वॉल्व है, तो मैं कहा उसी से रिलेटेड एक नाम रखते हैं। अब वो नाम जो भी है मैं तुम लोगों को वो बता नहीं सकता, जिसके पीछे एक रीजन है, और वो रीजन ये है कि मैं इस Business को बिल्कुल फेयर तरीके से करना चाहता हूँ। I know कि मैं मेरे Cloud kitchen का नाम तुम लोगों को बताता हूँ तो मेरे बहुत सारे ऑर्डर तो तुम लोग ही कर दोगे, जो कि मैं बिल्कुल नहीं चाह रहा। मैं चाह रहा हूं कि अगर कोई एक नया इंसान Cloud kitchen को स्टार्ट करना चाह रहा है तो वो इनिशियली कितने ऑर्डर ला सकता है, ना कि यहाँ वहां से सोर्सेस लगाकर ऑर्डर लाना। हाँ, नाम मैं फ्यूचर में जरूर बताऊंगा, लेकिन अभी नहीं। मैं नाम अपने Cloud kitchen का तब बताऊंगा जब हमारी पर मंथ की सेल एक से डेढ़ दो लाख रुपए की होगी, ना कि अभी। तो फाइनली अभी मेरा फसाई का लाइसेंस बन गया, लेकिन एक प्रॉब्लम अभी और थी कि Cloud kitchen ओपन करने के लिए मुझे एक फ्रिज की जरूरत थी। ऑनलाइन चेक किया तो पंद्रह सोलह हजार रुपए से नीचे कोई फ्रिज था ही नहीं। फिर क्या था, मैंने अपना थोड़ा सा दिमाग दौड़ाया। मैं कहा अगर नया फ्रिज पंद्रह सोलह हजार रुपए का आ रहा है तो मैं पुराना फ्रिज खरीद लूंगा। पुराना फ्रिज ढूंढने के लिए मैंने ओ एल एक्स पे कई लोगों को मैसेज किया। एक दो दिन तक उनसे फोन पर बात करने के बाद फाइनली मुझे एक फ्रिज पसंद आ गया, जिसे देखने के लिए मैं चला गया। तो ये है वो फ्रिज। हाँ हाँ थोड़ा सा पुराना है, मतलब बस पंद्रह साल ही पुराना है। अब तुम लोग जज मत करना क्योंकि तीन हजार रुपए में सिर्फ ऐसे ही फ्रिज आ सकता है, लेकिन हाँ वर्किंग कंडीशन में है और बहुत अच्छा चल रहा है। मैंने इस फ्रिज को अच्छे से चेक कर लिया था, उसके बाद में जाकर इसको खरीदा है। तो तीन हजार रुपए में इतना बड़ा फ्रिज लेना मेरे लिए एक फायदे का सौदा था, तो इसीलिए मैंने अपने Cloud kitchen business के लिए इस फ्रिज को खरीद लिया। ऑलराइट, तो अभी मैंने फ्रिज खरीद लिया, फसाई का लाइसेंस बनवा लिया और अपना मेन्यू डिसाइड कर लिया। अब बस देरी है तो स्विगी और जोमेटो पर अपने Cloud kitchen को रजिस्टर कराने की, जो कि मैं परसों ही करा चुका हूँ। मतलब अभी मैं किसी भी वक्त अपने Cloud kitchen को ऑनलाइन लेकर जा सकता हूँ। तो एक दिन बाद हम इसको ऑनलाइन लेकर चले गए। किचन को हमने दोपहर के दो बजे ऑनलाइन किया था। फिर दोपहर से शाम हो गई और शाम से रात, और हमारे पास एक भी ऑर्डर नहीं आए। हम उदास थे, इसलिए नहीं क्योंकि हमारे पास ऑर्डर नहीं आए थे, हम उदास थे क्योंकि हम बहुत ज्यादा एक्साइटेड थे कि जैसे ही ऑनलाइन जाएंगे और हमारे पास फट-फट करके ऑर्डर आने लग जाएंगे, जो कि हुआ ही नहीं। इसी तरह दूसरा दिन भी निकल गया और तीसरा दिन भी, और इन तीन दिनों में हमारे पास में सिर्फ दो ऑर्डर आए, जो कि एक सौ रुपए का था और एक तीन सौ रुपए का। तो बैठकर मैंने तगड़ी तरीके से रिसर्च करी कि आखिर ऐसा हो क्यों रहा है। तब कुछ कुछ बातें पता चली। पहली कि हमारा Cloud kitchen नया था तो लोग इतने जल्दी हम पर ट्रस्ट नहीं करेंगे। दूसरा, हमारे पास में रेटिंग जीरो थी। और तीसरा, हमारी होटल फीड में आ ही नहीं रही थी, मतलब कस्टमर्स को हमारी होटल दिख ही नहीं रही थी। वैसे जोमेटो एक ई प्लेटफॉर्म है, अगर ये ई प्लेटफॉर्म है तो इसका कोई ना कोई तो एल्गोरिदम होगा।
अगर कैसे भी करके मैंने वो एल्गोरिथम को क्रैक कर लिया तो ऑटोमेटिकली मेरा Cloud kitchen फीड में आ जाएगा और कस्टमर को मेरा Cloud kitchen दिखेगा और दिखेगा तो वो ऑर्डर करेंगे। तो अपनी होटल की मार्केटिंग करने के लिए मैंने जोमेटो पर कुछ कुछ एड्स चलाए जिसकी कॉस्ट मेरे को आई पांच हजार रुपए। एड चलाने का फायदा ये होगा कि एटलीस्ट मेरा Cloud kitchen ऊपर आएगा, मतलब कोई इंसान सर्च करेगा कुछ भी तो उसको मेरी रेस्टोरेंट दिखेगी। मैं अपने फ्लैट पर बैठा बैठा अपने Cloud kitchen की मार्केटिंग पर फोकस्ड हूँ और मेरी महिला मित्र टेस्ट कैसा होना चाहिए फूड का उस पर फोकस्ड है। मैंने एड चलाने के साथ साथ कुछ कुछ फूड आइटम पर ऑफर भी दिया, जैसे सिक्सटी परसेंट ऑफ, जो कि सच में मैंने नहीं दिया। मतलब मैंने पहले ही उन फूड आइटम्स की रेट हाई कर दी थी और उन पर ऑफर दे दिया। कोई भी कस्टमर आकर देखेगा तो उसको लगेगा कि उसको ऑफर मिल रहा है फूड आइटम पर, जो कि एक्चुअली नहीं मिलता है। Cloud kitchen की एड चलाना और फूड आइटम्स पर ऑफर देना, इसका फायदा ये हुआ कि हमारे पास में कुछ कुछ ऑर्डर्स आने लगे। तो अगले कुछ दिनों तक मैं मेरे दूसरे कामों में बिजी रहा और वहां मेरी महिला मित्र खाना बनाने से लेकर उनकी पैकेजिंग करना और उसे जोमेटो वाले भैया को देने में बिजी रही। इसी बीच मैंने एक और एड और ऑफर चला दिया। बेसिकली जितने एड उतने ऑर्डर। मैं ना ऐसा हल्का हल्का सा ट्रैक करता रहता हूँ अपने किचन को कि वो किस डायरेक्शन में जा रही है। हालांकि अभी हमारे पास में बहुत ऑर्डर आने लगे हैं और महिला मित्र भी अपना काम बहुत निष्ठा भाव से निभा रही है। Let's see month के एंड में हम लोग कितना प्रॉफिट बनाते हैं इस Business से। ऑल राइट, तो अभी मैंने अपने इस Cloud kitchen को लगभग एक महीने रन करके देख लिया और इन एक महीनों में हमने करीब तीन सौ बासठ ऑर्डर डिलीवर किए। हमारे ऑर्डर की एवरेज वैल्यू साइज थी ढाई सौ रुपए की, मतलब हमने करीब नब्बे हजार पांच सौ रुपए कमाए एक महीने में। साउंड्स गुड ना? पर मैं लॉस में था, सच में मैंने एक रुपए भी नहीं कमाया इस Business से। बताता हूँ क्यों। तो नाइन्टी थाउजेंड की सेल होने के बावजूद भी मैं इसमें लॉस में रहा। उसके कुछ कुछ रीजन थे। पहला रीजन था फूड की कॉस्ट, जो कि थर्टी परसेंट आती थी। एग्जाम्पल के लिए अगर हम सौ रुपए की सेल करता हूं तो उसमें थर्टी परसेंट फूड की कॉस्ट रहेगी, मतलब सत्तर रुपए मेरी जेब में बचेगा। दूसरा रीजन था जोमेटो, जो कि चौदह परसेंट कमीशन लेता था। तीसरा रीजन था जोमेटो की नई पॉलिसी, जो कि सिर्फ नए Cloud kitchen के लिए थी, और वो पॉलिसी ये थी कि वो चौदह परसेंट तो Cloud kitchen से लेता ही था, उसी के साथ में चौदह रुपए किलोमीटर वो डिलीवरी चार्ज भी Cloud kitchen पर ही थोप देता था। एग्जाम्पल के लिए मेरा कोई ऑर्डर पांच किलोमीटर दूर से आता है तो चौदह इंटू पांच मतलब सत्तर रुपए मैं अपनी जेब से दे रहा था उस डिलीवरी के लिए। और तीसरा रीजन था एड और ऑफर, जो कि पंद्रह परसेंट हमने चलाए। इन हैंड मेरे पास में नब्बे हजार में से सिर्फ नौ हजार रुपए बचे और वो नौ हजार रुपए मैंने महिला मित्र को दे दिए। मतलब पूरे मंथ काम करने के बाद में भी मेरे जेब में सिर्फ जीरो रुपए आए। तो इस Business से मैंने एक रुपए तो कमाया नहीं, बाकी मेरे जेब से जरूर पैसे लग गए। तो दीपेंद्र गोयल साहब, जोमेटो के फाउंडर, आपसे मेरी बस एक ही रिक्वेस्ट है, थोड़ी अच्छी सी पॉलिसी बनाया करो, चार पैसा कमा लेता मैं। बाकी आज के लिए बस इतना ही। अगर तुम्हें दूसरी वीडियो देखनी है तो तुम लोग मेरी देख सकते हो Business वीडियो, और नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी आएगी। तुम लोग कमेंट करके जरूर बताना इस टाइप की वीडियो और चाहिए कि नहीं। बाकी thank you so much, bye bye. तो वीडियो के एंड में तुम लोगों को यही याद दिलाना चाहता हूं कि ARYAN के खास SOFTWARE को हासिल करने का मौका ना छोड़ें। डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक को क्लिक करें और ARYAN को कहें कि आप मेरे से हैं। मैंने ऑलरेडी यहां पर अड़तालीस हजार रुपए कमाए हैं, अब तुम्हारी बारी।